Hello friends, welcome back to my channel home maker to blogger. स्वागत है आपका फिर से मेरे एक और नए ब्लॉग में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक कुकिंग वीडियो, जिसमें मैं आज बनाऊंगी कच्चे केले की सब्जी। कच्चे केले में अच्छी मात्रा में फाइबर होता है जो आपका मेटाबॉलिक रेट बढ़ाता है, जिससे खाना पचाने में मदद मिलती है। इसलिए हमें कच्चे केले को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो यहाँ पे हम कच्चे केले की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने पाँच केले लिए हैं। इसे आपको इस तरीके से छीलना है, बड़े ही आराम से छिल जाते हैं। अगर आप चाहें तो इसे बॉईल कर कर भी बना सकते हैं। अगर आप बॉईल करके बनाएंगे तो छिलका छीलना और भी ज़्यादा आसान हो जाता है, लेकिन आज मैं बिना बॉईल करके बना रही हूँ। जब हम केले को कट करते हैं तो थोड़ी देर में ये ब्लैक होने लग जाते हैं, इसलिए अगर आप इसे तुरंत बना रहे हैं तब तो पानी में डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और थोड़ी देर बाद बनाने वाले हैं तो आप तुरंत इसे पानी में डाल दें, जिससे कि ये काले ना हों। तो यहाँ पर हम केले के स्लाइसेस कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, कुछ इस तरीके का मीडियम साइज़ का हमें स्लाइस कट करना है। तो इस तरीके से हम सारे बनाना को छील लेंगे और कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे बनाना को छील लिया है, इसके बाद स्लाइसेस में कट कर लिया है। इसके बाद हमें इसे स्टर फ्राई करना है। तो कढ़ाई में मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल लिया है। उसके बाद हम इसमें इसको स्टर फ्राई करेंगे। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक ये अच्छी सी रेड सी कोटिंग ना आ जाए इसके ऊपर, तब तक के लिए हमें इसे स्टर फ्राई करना है। अभी आप देख सकते हैं कि काफ़ी वाइट वाइट सा दिख रहा है, लेकिन करीबन तीन चार मिनट हम इसे स्टर फ्राई करेंगे तो एक हल्की सी रेडनेस सी आने लग जाएगी, ऊपर एक लेयर बन जाएगी। तब तक के लिए हमें इसे स्टर फ्राई करना है। अगर आप केलों को बॉईल करके बना रहे हैं तो अब आपको ये वाला स्टेप नहीं फॉलो करना है, लेकिन अगर आप कच्चे केले से बना रहे हैं तो आपको इस तरीके से स्टर फ्राई करना है। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। देखिए हल्की सी रेडनेस आने लग गई है। बस इसी स्टेज तक के लिए आपको इसे स्टर फ्राई करना है। इसके बाद हमें दूसरी कढ़ाई लेना है। उसमें मैंने यहाँ पे एक चम्मच ऑयल लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे तेज़पत्ता, थोड़ी सी मैंने यहाँ पे राई ली है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जीरा और फिर हम इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक चॉप किया हुआ अदरक, लहसुन, प्याज और हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन, प्याज को चॉप करके डाला है। आप चाहें तो इसे ब्लेंड करके भी ग्रेवी बना के इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसी तरीके से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें सारे मसाले को अच्छी तरीके से भूनना है। प्याज अच्छी सी गोल्डन ब्राउन हो जाए, साइड से हल्का हल्का ऑयल रिलीज़ होने लग जाए, तब तक के लिए हमें इसे भूनना है।
जब प्याज अच्छी तरीके से पक जाएगी, इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी कलर चेंज हो गया है प्याज का। इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे तीन छोटे साइज़ के टमाटर चॉप करके रख लिए थे, वही मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब हमें टमाटर को भी पकाना है। टमाटर जब अच्छा सा सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें बाकी के और सूखे मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए टमाटर सॉफ्ट होने लग गया है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी, धनिया, नमक, मिर्च, थोड़ा सा किचन किंग मसाला। ये सारे जो बेसिक मसाले हम हर सब्जी में इस्तेमाल करते हैं वही सारे बेसिक मसाले हमें इसमें डालना है। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे हल्दी, धनिया, नमक, मिर्च और किचन किंग मसाला डाला है। इसके बाद जो हमने केले को पहले स्टर फ्राई करके रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। केले पहले से ही पके हुए हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा पकाने में। बस हमें इसे मसाले के साथ अच्छी तरीके से मिलाना है और इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर पकाना है, जिससे कि सारे मसालों का फ्लेवर केले के अंदर अच्छी तरीके से आ जाए और हमारी सब्ज़ी एकदम टेस्टी सी बने। तो यहाँ पे मैं अच्छी तरीके से मसाले के साथ ये केलों को मिक्स कर ले रही हूँ। इसके बाद मैं इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दूँगी बिल्कुल स्लो फ्लेम पे, जैसे कि अगर थोड़ा बहुत भी कच्चा रह गया हो केला तो अच्छी तरीके से पक जाए और मसालों का फ्लेवर अच्छी तरीके से घुल मिल जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं केले हमारे पक चुके हैं और सब्जी हमारी रेडी हो गई है। आप चाहें तो इसमें खट्टेपन के लिए अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर आप नींबू निचोड़ सकते हैं, लेकिन जो मैंने यहाँ पे टमाटर डाले हैं वो पहले से ही काफ़ी खट्टे हैं, तो मैंने यहाँ पे कुछ भी खट्टापन के लिए मैंने अमचूर या नींबू नहीं डाला है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया आपको ज़रूर डालना है। हरा धनिया डालने से सब्ज़ी का फ्लेवर और भी बदल जाता है और ये हमारी केले की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। तो बहुत ही इजी सी रेसिपी है, आप ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। आई होप आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. Please do like, share, subscribe and comment.